दिल्ली के आस्मान में उड़ते हुए दो प्लेन की ऐसी भयानक टककर जिसमें 349 मासूम लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी मौत के खौफनाक मंजर की ऐसी तस्वीर जिसे दिल्ली के लोग मरते दम तक नहीं भूल पाएंगे इतिहास में जब कभी हवाई दुरघटाओं की बात होगी तो चर्खी दादरी में हुए दो प्लेन की टककर सबसे भयानक हाथसे के रूप में सामने आएगी दिल्ली का इंदरा गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट आज दुनिया के सबसे आधुनेक और बिजी एरपोर्ट में शामिल है जिससे हर साल लगभग 60 मिलियन यात्री 58 डोमेस्टिक और 62 इंटरनेशनल शेहरों के लिए उडान भड़ते हैं एक अनुमान के मुताबिक साल 2030 तक हर साल लगभग 100 मिलियन यात्री दिल्ली एरपोर्ट से यात्रा करेंगे लेकिन 1990 के दशक में दिल्ली एरपोर्ट टेकनोलेजी और सुविधाओं के हिसाब से इतना विक्सित नहीं था हाला कि उस वक्त भी आधे से ज्यादा भारतिय इंटरनेशनल उरान के लिए उसी एरपोर्ट के इस्तेमाल करते थे जिसके कारण दिल्ली का एर स्पेस काफी बिजी रहता था 2010 में अपने आधोनी करण से पहले दिल्ली एरपोर्ट का काफी बड़ा हिस्सा इंडियन एर फोर्स के लिए रिजर्व था जिस कारण से एरपोर्ट पर फ्लाइट के आने और जाने के लिए केवल एक ही एरवे उपलब था आम तोर पर इस तरहां के बिजी एरपोर्ट पर आने और जाने के लिए अलग-अलग एरवे होते हैं जिसके कारण फ्लाइट को मैनेज करना काफी आसान होता है इसके अलावा उस वक्त दिल्ली एरपोर्ट पर केवल एक ही रिडार उपलब था जिसका मुख्य मकसद एरपोर्ट पर फ्लाइट की ट्राफिक को कंट्रोल करना था आम तोर पर बड़े एरपोर्ट पर दो रिडार होते हैं पहले रिडार से फ्लाइट ट्रैकिंग और कंट्रोल किया जाता है वहीं दूसरे रेडार को आने और जाने वाली फ्लाइट्स की हाइट और स्पीड वगेरा जानने के लिए काम में लिया जाता है यही दोनों कारण हमारी आज की केस स्टडी में महत्व पूर्ण भूमी का निभाने वाले हैं साउधी अरेबिया के धारन इंटरनेशनल एरपोर्ट के लिए उडान भरने की तैयारी कर रही थी बोईंग 747 सीरीज के इस प्लेन में उस दिन 289 पैसेंजर्स के साथ 23 क्रू मेंबर्स भी सवार थे उस दिन इस फ्लाइट का नेतरिद वो 45 वर्षिय कप्तान खालिद अल्शुबैली कर रहे थे जिनका साथ फर्स्ट आफिसर नाजिर खान और फ्लाइट इंजिनियर एहमद एड्रीस दे रहे थे उस दिन फ्लाइट में सफर करने वाले ज्यादा तर लोग साथी में काम करने वाले वर्कर्स थे जिसमें से ज्यादा तर लोग हिंदुस्तानी और कुछ नेपाली नागरिक भी थे वैसे तो ये एक नॉर्मल उडान थी लेकिन उस दिन इस फ्लाइट में सफर करने वाले यात्रियों की नागरिकता को लेकर इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में कुछ असमंजस के आहलाद बने हुए थे जिसके कारण फ्लाइट के डिपार्चर में कुछ देरी भी हो रही थी शाम के लगभग 6 बज कर 20 मिनट पर साओधी अरेबियन फ्लाइट ने अपना रोल आफ प्रोसेस किया और टेक्सी वे होते हुए फ्लाइट रनवे पर आ गई कंट्रोल टावर से पर्मीशन मिलने के बाद लगभग 6 बज कर 30 मिनट पर फ्लाइट ने दिल्ली एरपोर्ट से टेक आफ किया अपने निर्धारित फ्लाइट रूट को फॉलो करते हुए साओधी अरेबियन फ्लाइट ने मिडल इस्ट जाने के लिए वेस्ट डारेक्शन में अपना क्लाइब शुरू कर दिया उस दिन दिल्ली एरस्पेस में आने और जाने वाली फ्लाइट को 42 वर्षिय कंट्रोलर वी के दत्ता गाइड कर रहे थे 1980 में एर ट्रैफिक कंट्रोलर के तौर पर जॉइन करने के बाद दत्ता ने अपने करियर में काफी उपलब्दियां और प्रमोशन हासिल किये थे एरपोर्ट पर आने जाने वाली फ्लाइट के लिए केवल एक ही एरवे था वार्य था कंट्रोलर वी के दत्ता जब साओधी अरेबियन फ्लाइट को गाइड कर रहे थे ठीक उसी वक्त कजाकिस्तान एयरलाइन फ्लाइट 1907 दिल्ली एयरपोर्ट पर लैंड करने के लिए आ रही थी UN-764-35 नाम से रजिस्टर ये फ्लाइट 27 पैसेंजर्स और 10 क्रू मेंबर्स के साथ कजाकिस्तान के चिमकेंट एयरपोर्ट से उड़कर दिल्ली आ रही थी ये एक चार्टेट फ्लाइट थी जिसमें यात्रा करने वाले ज्यादा तर पैसेंजर्स कजाकिस्तान नागरिकता वाले रशियन थे जो शॉपिंग करने के लिए दिल्ली आ रहे थे कजाकिस्तान एयरलाइन फ्लाइट को 44 वर्शिय कप्तान अलिक्जेंडर चेरपनो वड़ा रहे थे जो 10,000 फ्लाइट आर्स के साथ एक बहुत ही एक्सपिरियंस्ट पाइलेट थे इसके अलावा फ्लाइट में फर्स्ट आफिसर एयर्मिक जैनग्रोव और फ्लाइट इंजिनियर अलिक्जेंडर चुपरोव के साथ दो और तकनीकी लोग फ्लाइट क्रू का हिस्सा थे ये एक बहुत ही बड़ा प्लेन था जिसे आम दोर पर भारी सामान धोने के लिए काम में लिया जाता था लेकिन कुछ कैबिन बदलाव करके इस फ्लाइट में कारगो के साथ साथ पैसेंजर्स के लिए भी जगा बनाई गई थी दिल्ली की एर स्पेस में आते ही कजाकिस्तान एरलाइन के रूट को कंट्रोल करने की जिम्मेदारी भी कंट्रोलर वी के दत्ता की थी जो साओधी अरेबियन फ्लाइट के साथ साथ अब कजाकिस्तान एरलाइन को भी गाइड कर रहे थे कंट्रोलर दत्ता ने साओधी अरेबियन फ्लाइट को 14,000 फीट की उचाई पर जाकर उसी हाइट पर उड़ते हुए आगे बढ़ने को कहा कंट्रोलर के इंस्ट्रक्शन्स के मताबिक साओधी कप्तान फ्लाइट को 14,000 फीट पर ले जाकर उड़ाने लगे जैसा कि हमने शुरुआत में बताया कि दिली एएरपोर्ट पर सिर्फ एक ही प्राइमरी रेडार उपलब्द था जो सिर्फ मॉनिटर पर फ्लाइट को ब्लिंग करते हुए दर्शाता था सेकेंटरी रेडार ना उपलब्द होने के कारण कंट्रोलर दत्ता मॉनिटर पर फ्लाइट की हाइट या स्पीड इत्यादी नहीं देख पा रहे थे उस वक्त दुनिया के लगभग सभी बड़े और बिजी एरपोर्ट पर सेकेंटरी रेडार की सुविधा उपलब्द थी जिसके चलते एरड्राफिक कंट्रोलर प्लेन की पोजिशन के साथ साथ उसकी स्पीड और हाइट को भी मॉनिटर पर देख सकते थे दिल्ली एरपोर्ट पर भी सेकेंटरी रेडार लगाने की मन्जोरी मिल चुकी थी लेकिन दुर्भाग्य वर्ष कुछ कारणों के चलते इसे लगाने में देरी हो रही थी सेकेंटरी रेडार ना होने के कारण कंट्रोलर दत्ता पूरी तरह से फ्लाइट क्रू द्वारा दी जाने वाली जानकारी के अधार पर ही फ्लाइट को मॉनिटर और गाइड कर रहे थे इसके अलावा उनके पास और कोई माध्यम नहीं था जिसका इस्तेमाल करके वो किसी फ्लाइट की सही हाइट या स्पीड का पता कर सकें इस तरह की सिच्वेशन में फ्लाइट क्रू के साथ अच्छा तालमेल और कम्युनिकेशन होना बहुत जरूरी है क्योंकि कंट्रोलर किसी भी फ्लाइट की स्पीड या हाइट वगेरा जानने के लिए पूरी तरहां से फ्लाइट क्रू पर ही निर्भर रहता है साथी अरेबिन फ्लाइट अब 14,000 फीट पर उड़ते हुए आगे बढ़ रही थी और वहीं कजाकिस्तान एरलाइन भी अब धीरे धीरे नीचे आते हुए दिल्ली एरपूर्ट पर उतरने की तयारी कर रही थी 23,000 फीट पर उड़ते हुए कजाकिस्तान एरलाइन की फ्लाइट को कंट्रोलर दत्ता ने 15,000 फीट की उचाई पर आने के लिए कहा ताकि 14,000 फीट पर उड़ रही साउधी अरेबियन फ्लाइट बिना किसी परिशानी के उसके नीचे से गुजर जाए International Civil Aviation के स्टैंडर्ड को फॉलो करते हुए कंट्रोलर दत्ता ने दोनों फ्लाइट को साफ साफ इंस्ट्रक्शन्स दी कि वो अपनी निर्धारित हाइट पर ही उड़ें ताकि दोनों फ्लाइट कम से कम हजार फीट की दूरी से एक दूसरे को क्रॉस कर पाएं दिल्ली एरपोर्ट जैसे इतने बड़े और बिजी एरपोर्ट ट्राफिक को इतने साल सा कुशल समालने के कारण कंट्रोलर दत्ता इस तरह की सिच्वेशन को भली भाती समझते थे इसलिए उन्होंने कजाकिस्तान एरलाइन को साफ साफ कहा कि वो भी अपने नीचे से गुजरती हुई साओधी एरेबियन फ्लाइट पर नज़र रखें लेकिन अब बात आती है इस दुरघटना के सबसे बड़े और महत्वपूर्ण कारण की कजाकिस्तान एरलाइन के क्रू को इंग्लिश लेंगवज अच्छी तरह से नहीं आती थी जिसके कारण ट्रैफिक कंट्रोलर के साथ कम्युनिकेशन करने में काफी दिक्कत हो रही थी जहां कंट्रोलर दत्ता अपनी सभी इंस्ट्रक्शन्स को बिलकुल साफ साफ समझा रहे थे वहीं कजाकिस्तान एरलाइन के पाइलेट क्रू में कुछ कन्फ्यूजन के हालात बने हुए थे अच्छी तरहां इंग्लिश ना आने के कारण पाइलेट्स कंट्रोलर दत्ता के इंस्ट्रक्शन को ठीक से समझ ही नहीं पा रहे थे इंग्लिश के अलावा कजाकिस्तान पाइलेट्स कंट्रोलर दत्ता द्वारा बताए जा रही हाइट लेवल को भी ठीक से नहीं समझ पा रहे थे इंटरनेशनल एविएशन स्टेंडर्स को फॉलो करते हुए कंट्रोलर दत्ता हाइट को फीट में बता रहे थे लेकिन उन दिनों कजाकिस्तान पाइलेट्स हाइट को मीटर में मापते थे और इसी लिए उन्हें कंट्रोलर दत्ता द्वारा बताई जा रही हाइट को समझने और कैलकुलेट करने में बहुत परिशानी आ रही थी और फिर वही हुआ जिसका डर था इंग्लिश ना आने के कारण कंट्रोलर दत्ता की बात ना समझ पाने और मीटर और फीट में कन्फ्यूज हो जाने के कारण कजाकिस्तान पाइलेट्स प्लेट को 15,000 फीट के बजाए 14,000 फीट की उचाई पर ले गाए साउधानी बहुत ही जरूरी है फिर चाहे वो हवाई यात्रा हो या आपके घर की सुरक्षा इसलिए हमारे आज के वीडियो के स्पॉंसर हैं D3D Security System and CCTV Camera अब चाहे आप ओफिस में काम कर रहे हों या कहीं विदेश यात्रा पर हों अपने मुबाइल फोन से आप अपने घर और परिवार को कभी भी लाइव देख सकते हैं इसी तरहां D3D Security System लगा कर आप अपने घर में किसी भी अंचान आदमी को आने से रोक सकते हैं D3D Security और CCTV को इस्तेमाल करना बहुती आसान है और कीमत में भी D3D के सभी प्रॉडक्ट बहुती किफायती प्राइस पर उपलब्ध हैं इसी के साथ description में हम आपको एक special coupon code भी दे रहे हैं जिसका उप्योग करके आप special discount भी पा सकते हैं तो देर किस बात की अपने परिवार को दीजिए सुरक्षा का तोफ़ा और आएए इसी के साथ वापिस आते हैं अपनी case study पर जहां साथी अरेबियन फ्लाइट अपने निर्धारे तुँचाई 14,000 फीट पर जा रही थी उसके ठीक opposite direction से कजाकिस्तान फ्लाइट भी 14,000 फीट से लैंड करने के लिए आ रही थी आम तोर पर ऐसे हालात में पाइलिट्स दूसरे प्लेइन को देख कर भी बचने की कोशिश करते हैं लेकिन बतकिस्मती से ठीक उसी वक्त दोनों प्लेइन बादलों में प्रवेश कर जाते हैं जिसके कारण दोनों में से किसी भी फ्लाइट के पाइलिट्स opposite direction से आ रही फ् पुशिश करते हैं लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी भारी भरकम कजाकिस्तान फ्लाइट का लेफ्ट विंग साउधी अरेबियन फ्लाइट के राइट इंजन और विंग को फार्टा हुआ निकल जाता है और बड़े धमाके के साथ साउधी अरेबियन फ्लाइट अवा में ही टुकडे टुकडे होकर भिखर जाती है वहीं कजाकिस्तान फ्लाइट भी थोड़ा और आगे जाकर क्रैश हो जाती है कई किलोमीटर के एरिया में दोनों प्लेइन का मलबा और लाशों के टुकडे पहल जाते हैं दोनों प्लेंस में से कोई भी जिन्दा नहीं बच पाया। तबाही के उस बयानक मंजर को चर्की दादरी के लोग सिंदगी भर नहीं भूल पाएंगे। किसी अन्होनी की आशंका से परिशान कंट्रोलर दत्ता बार बार दोनों फ्लाइट से कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करते हैं और कुई जवाब ना मिलने के कारण उनकी चिंता बढ़ती चली जाती है। शक यकीन में बदल जाता है कि दोनों फ्लाइट सापस में टकरा कर क्रैश हो चुकी हैं। माना वितिहास में दो प्लेन के हवा में टकराने की ये सबसे बड़ी धुरगटना थी जिसमें 349 मासूम लोगों के जान चली गई। इस दुरगटना के तुरंत बाद ही दोनों प्लेन्स के ब्लैक बॉक्स को खोज निकाला गया। और भारत सरकार ने दिल्ली हाई कोट जज रमेश चंद्र लाहूटी की अगुआई में लाहूटी कमिशन का गठन करके इसकी जाँच शुरू कर दी। जाँच रिपोर्ट में दुरगटना का मुख्य कारण कजाकिस्तान पाइलेट्स का कंट्रोलर दत्ता की इंस्ट्रक्शन को ना फॉलू करना पाया गया। कंट्रोलर टावर की इंस्ट्रक्शन को ठीक से ना समझ पाने के कारण कजाकिस्तान फ्लाइट अपनी फ्लाइट को 15,000 फीट की बजाए 14,000 फीट उपर ले आए जिसके कारण ये हाथसा हुआ ये हाथसा इतना बड़ा और दुखत था कि इसकी जाच के तुरंत बाद डिरेक्टरेट जनरल आफ सिविल अवीशन ने फ्लाइट सेफटी को मजबूत करने के लिए कई महत्वपूर्ण नियम बनाए दिल्ली आने जाने वाली सभी फ्लाइट्स के लिए T-C-A-S सिस्टम को अनिवारे कर दिया गया T-C-A-S एक ऐसा सिस्टम है जो दो प्लेंस को हवा में एक दूसरे से टकराने से बचाता है प्लेन्स की हाइट और स्पीड का सही सही पता लगाने के लिए दिल्ली एरपोर्ट पर सेकेंटरी रेडार को भी लगाया गया इसके अलावा आने और जाने वाली फ्लाइट्स के लिए दिल्ली एरपोर्ट पर दो अलग-अलग एरवेस बनाए गए ताकि प्लेन सुरक्षित गुजर सकें और इस तरह के दुरगटनाओं को रोका जा सके अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो कृपिया लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारा होसला बढ़ाएं आपके सहयोग के लिए हम सदयव आपके आभारी हैं धन्यवाद